तो इस चैप्टर में कॉस्ट reconciliation में आपको क्या-क्या चीजें पता होना चाहिए, थोड़े बहुत कॉस्ट शीट की पूरे फॉर्मेटिंग पता होना चाहिए, उससे रिलेटेड आएगा। दूसरा, अगर आपको इलेवेंथ क्लास का बीआरएस याद है तो बहुत अच्छा है। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ आपको बातें बता दूं जिसका आपको ध्यान रखना है। मैं जो क्वेश्चन कराऊंगा, इस क्वेश्चन को करने के बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे तरीके हैं। आपको मैं जो क्वेश्चन कराऊंगा वो सिर्फ मेरा मेथड फॉलो करना है। अगर आपने बुक से देख के या कॉलेज के अंदर जो टीचर करा रहे हैं उनको देख के समझने का कोशिश करा तो ये चैप्टर आपको कभी समझ में नहीं आएगा। तो पहली बात, आप इस बात से सबसे पहले अपने आप को कन्विंस करिए कि भैया जो हम यहाँ पे क्लास में कर रहे हैं यही फॉलो करेंगे। कॉलेज में जो टीचर बता रहा है वो पता नहीं किस तरीके से, और बुक के अंदर जो इलस्ट्रेशन का सॉल्यूशन है वो पता नहीं। तो पहले मैं हर किसी को पहले सबसे पहले मैं बता देता हूँ इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले, नहीं तो आपको अच्छी खासी प्रॉब्लम हो जाती है। फिर बच्चे बोलते हैं सर ये चैप्टर समझ में नहीं आ रहा, बार बार यही क्वेरी आती है, सर ये चैप्टर समझ में नहीं आ रहा। Sir cost reconciliation, sir reconciliation का मतलब होता है ठीक करना, reconciliation का मतलब होता है ठीक करना। सर क्या ठीक करना? कॉस्ट। अब मैं आपको ध्यान से समझना, ये चैप्टर क्यों बनाया गया, ये चैप्टर था ही नहीं, इसे बनाया क्यों गया, ऐसा क्या समस्या आई कि बनाया गया। एक होता है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस और एक होता है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस। इसका मतलब सर एक होता है profit and loss as per finance और एक होता है profit and loss as per cost. Sir finance वाला तो आपने इतने क्वेश्चन किए ना जिसकी कोई लिमिट नहीं है। आप इलेवेंथ क्लास से सबसे मेन चैप्टर यही बना रहा है, जिसके अंदर आप क्या बनाते थे, कुछ इस तरीके से आपका सिनेरियो चलता था, ट्रेडिंग अकाउंट और नीचे का पार्ट पी एंड एल। यहां से आप ग्रॉस प्रॉफिट निकाला करते थे और बाय जीपी लिख के और फाइनली आप सब कुछ काम किया करते थे। ये फाइनेंस का। कॉस्ट का पी एंड एल अभी रिसेंटली हमने खत्म किया, लेकिन जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनके लिए मैं बता दूं कि कॉस्ट का पी एंड एल कैसा होगा। कॉस्ट का पी एंड एल इस तरीके से डिफाइन होगा, एक स्टेटमेंट टाइप से होता है जिसको हम कॉस्ट शीट भी बोलते हैं, चैप्टर नंबर वन का पार्ट है। सर इसके अंदर हमारे कुछ बातें होते हैं, जैसे कि हमारा सबसे पहले निकलता है सर प्राइम कॉस्ट, उसके बाद क्या निकलता है फैक्ट्री कॉस्ट, उसके बाद क्या आता है सर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, इसके बाद क्या आता है sir? Cost of good sold, फिर आता है हमारा कॉस्ट ऑफ सेल्स। तो कुछ इस तरीके का बनता है हमारा पी एंड एल। मैं बहुत डिटेल में तो नहीं जा रहा, लेकिन हाँ मैं ये जरूर बताऊंगा कि इस तरीके का हमारा बना करता है। अब दिक्कत ये आता है कि इसके अंदर हमारा चाहे कॉस्ट है, मान लेते हैं कि मैं एक व्यक्ति है, वो मारुति कंपनी, मारुति कंपनी समझते हो, वैसे मारुति कंपनी का ऑनर है, तो सर इसका काम क्या मारुति कंपनी का ऑनर मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है? जी सर मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। तो उस कंपनी के अंदर दो तरीके के अकाउंटेंट हैं, दो तरीके के अकाउंटेंट है जो उसका अकाउंटिंग कर रहा होगा। एक कर रहा होगा हमारा जो कोर्स करते हैं CMA, CMA cost and management account, जिसे आईसीडब्ल्यूए भी कहते हैं, और इसको बना रहा होगा हमारा सीए चार्टेड अकाउंटेंट। और मालिक को तो भैया पता चलना चाहिए कि उसका प्रॉफिट क्या है, बड़ी सीधी सी बात है, मालिक को पता चल जाए कि उसका प्रॉफिट क्या है। तो सीएमए अपने हिसाब से प्रॉफिट निकाल के बताता है और फाइनेंस वाले सीए अपने हिसाब से प्रॉफिट बताते हैं। मालिक के दिमाग में क्या आइडिया रहता है कि भैया हमने दो अकाउंटेंट इसलिए लगाया है कि ये दोनों हमें ये बता दे तय करके कि प्रॉफिट क्या है, इससे हम क्रॉस वेरीफाई भी कर लेंगे। यानी अगर ये बोलता है मेरा प्रॉफिट पांच लाख है, तो अगर सीए भी बोल दे कि हमारा प्रॉफिट पांच लाख रुपए ही है, तो फिर ये चैप्टर ही ना बने, तो तो इस चैप्टर का कोई मतलब ही नहीं बनता। लेकिन सीए बोले कि हमारा प्रॉफिट सर चार लाख है और सीएमए वाला बोले नहीं सर ये पांच लाख है, तो मालिक को थोड़ी सी टेंशन हो जाती है, भैया दोनों अलग अलग बातें कैसे कर रहा है, काम तो बिजनेस एक ही है लेकिन दोनों अलग अलग बातों को क्यों रख रहा है हमारे सामने, यानी कहीं ना कहीं हमारे कंपनी के अंदर फ्रॉड तो नहीं हो रहा। बहुत सारे विचार आने लगेंगे मालिक के पास। तो फिर हमारा फिर आएगा बीच में कौन, हमारा बीच में आएंगे ये सीएमए। सीएमए वाले बोलेंगे सर मैं आपको, या फिर सीए बोलेंगे मैं आपको बता देता हूं कि सीए साहब के और हमारे प्रॉफिट में डिफरेंस क्यों आ रहा है। कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे कि मैं इंटरेस्ट की बात करूं, यहां पे इंटरेस्ट को दिखाया जाता है लेकिन इंटरेस्ट यहां पे नहीं दिखाया जाता, तो इसके वजह से फर्क तो आएगा ही। जैसे गुडविल रिटर्न ऑफ यहां दिखाया जाता है, गुडविल रिटर्न ऑफ यहां नहीं दिखाया जाता, तो फर्क तो पड़ेगा। सर यहां पे क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन कुछ और तरीके से होता है और यहां पे क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन कुछ और तरीके से होता है, तो फर्क आएगा ही आएगा। सर यहां पे हमारा इनकम टैक्स के ऊपर दिखाया जाता है या फिर हमारा डिविडेंड रिसीव होता है तो डिविडेंड रिसीव यहां दिखा देते हैं, इसमें डिविडेंड रिसीव की कोई जगह ही नहीं है। यानी कुछ खर्चे और कुछ इनकम ऐसे हैं जो कि इसके अंदर तो एग्जिस्ट कर रहा है लेकिन यहां पे वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा, तो इस वजह से हम दोनों का प्रॉफिट डिफर हो जाता है। तो यही बात मालिक को समझाने के लिए हमें एक स्टेटमेंट बनाना पड़ता है। तो यहां पे एक चैप्टर का नाम आता है cost reconciliation statement.
Cost reconciliation statement, यानी इन दोनों में क्यों डिफरेंसेस आ रहे हैं, इन दोनों टॉपिक में क्यों डिफरेंसेस आ रहे हैं, उसको एक स्टेटमेंट में करके हमें अपने मालिक को समझाना होता है। इसी को बोलते हैं कॉस्ट reconciliation statement. यानी सर इस चैप्टर में हमें पी एंड एल का भी नॉलेज होना है, बिल्कुल आपको प्रॉफिट एंड लॉस का भी नॉलेज होना बहुत जरूरी है। सर इस चैप्टर के अंदर हमें क्या कॉस्ट शीट की भी नॉलेज होनी चाहिए? डेफिनेटली आपको कॉस्ट शीट की नॉलेज होनी चाहिए, लेकिन मैं ये नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि आपने ये पढ़ रखा है और इतनी डिटेल नॉलेज भी नहीं चाहिए, बस सिंपल सी चाहिए। इधर आपका सैलरी वैलरी आता है और इधर हमारा वेजेस वगैरह और परचेज वगैरह आता है, इतनी नॉलेज काफी है, इतना डिटेल नॉलेज नहीं चाहिए। कॉस्ट शीट का आपको थोड़ा सा डिटेल नॉलेज लेना होगा। तो कॉस्ट reconciliation statement क्यों बनाया और क्यों किया जा रहा है, क्या आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है, आपको बेस क्लियर हो रहा है कि हम क्यों कॉस्ट reconciliation statement कर रहे हैं? तो इसका जवाब एक ही है कि कॉस्ट reconciliation statement सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया जा रहा है क्योंकि, क्योंकि हमें दोनों के प्रॉफिट में जो डिफरेंसेस है वो क्यों है उसको मैच करके दिखाना है।
करेक्ट कौन सा होगा?
करेक्ट हम किसी को भी, हम करेक्ट नहीं, अब क्वेश्चन है कि सर करेक्ट कौन सा होगा, हम इसके प्रॉफिट को लेके समझा दें कि सर इसका प्रॉफिट डिफरेंस इसलिए हो रहा है, ये ये चीज जोड़ा है। हम यहां पे पी एंड एल नहीं बना रहे, दोनों ही करेक्ट है, सीए भी करेक्ट है अपने आप में, क्योंकि सीए बोलेगा भैया पी एंड एल में इंटरेस्ट ना दिखाएं क्या, हम दिखाना है। cost accountant बोलेगा भैया इंटरेस्ट कॉस्ट का पार्ट ही नहीं है, फाइनेंस का पार्ट है, तो आप वहां दिखाओगे। दोनों करेक्ट है, लेकिन मालिक को इससे मतलब नहीं है कि कौन करेक्ट है, मालिक को तो होना चाहिए कि दोनों में डिफरेंस आ रहा है तो क्यों आ रहा है मुझे बता दिया जाए। सेम सिचुएशन होता था हमारा bank reconciliation statement में भी, तो वही चीजें यहां पे अप्लाई करेंगे। तो हम देखते हैं सर कैसे करना है इसको, कैसे करना है, सिंपल सा फॉर्मेट फॉलो करेंगे और सिंपल तरीके से करने वाले हैं। तो हमारा चैप्टर है कॉस्ट reconciliation statement, जिसको मैं कॉस्ट reconciliation सीआरएस का नाम दे दूंगा शॉर्ट फॉर्म में। सर सीआरएस में ना हमें दो प्रॉफिट गिवन हो सकते हैं एग्जामिनर से। सर दो प्रॉफिट एग्जामिनर दे सकता है, या तो आपको दे सकता है कॉस्ट का प्रॉफिट, या तो दे सकता है आपको किसका प्रॉफिट सर, और सिर्फ प्रॉफिट नहीं देगा सर, लॉस भी हो सकता है, आप सिर्फ प्रॉफिट पे मत जाइए। और या दे सकता है आपको फाइनेंस का, फाइनेंस का। क्या हर बच्चे को समझ में आ रहा है फाइनेंस का प्रॉफिट मतलब फाइनेंस का प्रॉफिट या लॉस? तो फाइनेंस का प्रॉफिट मतलब समझ पा रहे हो क्या क्या होता है? तो सिंपल सी बात है सर, फाइनेंस का प्रॉफिट मतलब पी एंड एल, और फाइनेंस का कौन बनाएगा सर? ये हमारा एक सीए तैयार करता है और एक सीए में। हमारे एग्जाम में ये कभी नहीं पूछा जाएगा कौन कौन तैयार करता है, हमें तो सिर्फ एक सिचुएशन दिया जाएगा। और हाईली इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा कॉस्ट शीट आए ना आए भरोसा नहीं है, लेकिन ये चैप्टर आपके एग्जाम में जरूर आएगा।
कॉस्ट शीट का भरोसा नहीं कर सकते कि आए या ना आए, क्योंकि इस चैप्टर के अंदर कॉस्ट शीट को भी तो इनकॉर्पोरेट कर लिया उसने, तो इसलिए वो इस चैप्टर को ज्यादा प्रायोरिटी देते हैं। सर हम एक बार कॉस्ट शीट का प्रॉफिट दे दे तो उसके हिसाब से ऑनर को कैसे आंसर बताएंगे, एक फाइनेंस का अगर प्रॉफिट पता हो तो कैसे बताएंगे। तो हम पहले क्या करते हैं सर, हम पहले करते हैं, हम ले लेते हैं कॉस्ट का प्रॉफिट बेस मान लेते हैं। सर कॉस्ट का प्रॉफिट बेस मानने का मतलब हमने ले लिया कॉस्ट का प्रॉफिट, कॉस्ट का प्रॉफिट ले लिया, तो हमें कुछ ना कैसे सोचना है, अगर आपको कॉस्ट का प्रॉफिट दे रखा है तो आपने सोचना जो है, आपने सोचना है, यानी आपको दिमाग लगाना है, वो लगाना है सर फाइनेंस के प्रॉफिट पे, फाइनेंस के प्रॉफिट पे। अभी समझ में आ जाएगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। आपको दिमाग लगाना है फाइनेंस के प्रॉफिट पे। सर फाइनेंस के प्रॉफिट पे दिमाग लगाना है, जी हाँ। अब मान लीजिए स्टेटमेंट बनाया, मान लीजिए मैंने आपके सामने ये स्टेटमेंट बना दिया, ठीक है सर, स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट बना दिया। स्टेटमेंट कुछ ऐसा बनता है हमारा, मैं बस एग्जाम्पल ले रहा हूं, अभी पूरा फॉर्मेट भी बनाऊंगा। हम ये वाला टॉपिक अभी नहीं उठा रहे, सिर्फ एक पार्ट को करेंगे। इधर प्लस होगा, इधर माइनस होगा। पॉइंट नंबर वन, पता है क्या लिखना है पॉइंट नंबर वन? या फिर हम एक काम करते हैं ना, क्यों हम अपने दो दो बार मेहनत करें, एक ही बार में कर देंगे सारा खत्म। तो इसको पहले मैं, इसको पहले मैं थोड़ा इधर शिफ्ट कर देता हूं। चलिए जो मैंने बोला उसको हम प्रूफ भी करेंगे। हम बना लेते हैं स्टेटमेंट। बस आपको ना हाँ या ना, मैं बड़े सारे सवाल पूछूंगा, आप बताते जाएंगे इसका ये होगा, इसका ये होगा, चैप्टर खत्म। चैप्टर में कोई जान नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो ये चैप्टर फिर बहुत भारी पड़ता है बच्चों के ऊपर। तो दोनों बात है इस चैप्टर में, मैं कहूंगा आसान भी है और मुश्किल भी है। यहां लिखा हमने कॉस्ट reconciliation statement, प्लस और माइनस, यहां particular, particular sir particular point number one, point number one, आपको जो पॉइंट नंबर वन लिखना है वो लिखना है प्रॉफिट, प्रॉफिट। पहले हम प्रॉफिट वाले सवाल करेंगे, एज पर, एज पर कॉस्ट, क्योंकि हम ये वाला कर रहे हैं कॉस्ट का प्रॉफिट। तो जो पहले दे रखा है प्रॉफिट एज पर कॉस्ट उसे इस कॉलम में लिख देना है। अब ट्रांजैक्शन या तो माइनस में जाएगा या प्लस में जाएगा। अब आपको सोचना है फाइनेंस के बारे में।
अगर फाइनेंस के बारे में सोचना है तो सर क्या सोचे फाइनेंस के बारे में? अगर फाइनेंस का प्रॉफिट, अगर फाइनेंस का प्रॉफिट हमारा इंक्रीज होगा तो हम प्लस कर देंगे स्टेटमेंट में, और फाइनेंस का प्रॉफिट अगर डिक्रीज होगा तो हम माइनस कर देंगे स्टेटमेंट में। जैसे मैं बोलूं कि मैंने इंटरेस्ट जो है प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाया हुआ है लेकिन कॉस्ट शीट में नहीं दिखाया, तो आपको कॉस्ट शीट के बारे में बता के हमें कोई लेना भी नहीं है, हम किसके बारे में सोचेंगे? फाइनेंस के बारे में। तो अगर मैंने इंटरेस्ट फाइनेंस में दिखाया है तो इंटरेस्ट क्या है? खर्चा है, और खर्चा दिखाओगे तो प्रॉफिट क्या होगा हमारा? जैसे जैसे खर्चा दिखाओगे तो प्रॉफिट पे फर्क पड़ेगा, तो प्रॉफिट क्या होगा? माइनस हो जाएगा। तो हम इंटरेस्ट को कहाँ लिखेंगे सर? माइनस में, ठीक है ना। बड़ी सिंपल से मैं कुछ एक पॉइंट पूछूँगा, बताइएगा, आप बताते जाइएगा, मैं कुछ पॉइंट पूछता जाऊँगा। मैंने कहा डिविडेंड हमने रिसीव किया और डिविडेंड रिसीव करके हमने प्रॉफिट एंड लॉस में दिखा रखा है, तो बताइए प्रॉफिट एंड लॉस के प्रॉफिट पे क्या इंपैक्ट आएगा, बढ़ेगा या घटेगा? जल्दी जवाब दीजिए। ऑफलाइन वाले बच्चों ने तो बता दिया, जितने बच्चे लाइव है वो भी बता दीजिए डिविडेंड रिसीव करने से क्या होता है, प्रॉफिट बढ़ेगा या घटेगा, बता दीजिए। बच्चों ने बता दिया सर प्लस होगा, बस आपको पता चल गया प्लस होगा, तो सिंपल सी बात है, हम कहां लिखेंगे स्टेटमेंट में? प्लस वाले कॉलम में। ऐसे ही मैं बोलूं मैंने इनकम टैक्स अपने प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाया हुआ है, tax payment profit and loss में दिखाया हुआ है एज अ खर्चा, एज अ खर्चा। तो अब दूसरा जवाब दीजिएगा कि अगर हमारा tax payment profit and loss में दिखाया हुआ है तो उससे हमारे प्रॉफिट एंड लॉस का प्रॉफिट पे क्या फर्क पड़ेगा, क्या इंपैक्ट आएगा, बताइए फटाफट। तो तुषार ने जवाब दे दिया सर माइनस होगा, तो बिल्कुल हम इस स्टेटमेंट में कहां लिखेंगे, माइनस लिखेंगे। ऐसे ही मैं बोलूं कि मेरा जो है, मेरा जो है सभी बच्चों ने लेस लेस माइनस का जवाब दे दिया है। ऐसे ही मैं अगर बोलूं आपको कि मैंने, मैंने जो परचेज है, परचेज है या फिर मैं बोलूं ओपनिंग स्टॉक मैंने फाइनेंस में ज्यादा दिखा रखा है, ओपनिंग स्टॉक मैंने फाइनेंस में क्या दिखा रखा है, ज्यादा दिखा रखा है। तो आप दिमाग लगाओ ओपनिंग स्टॉक किस साइड आता है, डेबिट साइड आता है, तो डेबिट साइड ज्यादा दिखाएँगे तो हमारा खर्चा ज्यादा हो रहा है, तो इसका मतलब प्रॉफिट क्या होगा, फिर से माइनस हो जाएगा। तो फिर से स्टेटमेंट में कहां लिख देंगे, माइनस में लिख देंगे, फिर से माइनस में लिख देंगे, माइनस में लिख देंगे। इसके साथ फिर एक और पॉइंट देखिए सर, अगर मैं बोलूं क्लोजिंग स्टॉक मैंने ज्यादा दिखा रखा है तो क्लोजिंग स्टॉक कहां होता है, दिमाग लगाओ क्रेडिट साइड होता है, तो उससे क्या हो जाएगा, हमारा प्रॉफिट बढ़ जाएगा, तो उससे क्या हो जाएगा सर, ऐड भी हो जाएगा। बिल्कुल सही, काफी बच्चों ने, लगभग सभी बच्चों ने सही जवाब दिया। तो आपको समझ में आ रहा है, आपको थॉट जो दिमाग में लाना है किसके बारे में लाना है, पी एंड एल के बारे में। अगर आप पी एंड एल के प्रॉफिट और लॉस को समझ पा रहे हो, उसके रिजल्ट को आप सोच पा रहे हो, तो आपके लिए बच्चों वाला काम है। मैंने बोला इंटरेस्ट पेड फाइनेंस में, सीधा सोचोगे जी प्रॉफिट माइनस माइनस कॉलम में डालेंगे, बात खत्म।
मैंने बोला डिविडेंड रिसीव, सीधा सोचोगे प्रॉफिट अप प्लस। मैंने बोला interest receive, profit up plus. समझ में आ रही है बात आपको? तो इसी तरीके से हम करेंगे। तो सर क्या क्या कर सकते हैं, ये तो मैंने बताया आपको फाइनेंस के बारे में, लेकिन एग्जामिनर भी चालाक है, वो आपको फाइनेंस के बारे में कई बार बहुत सारी बातें नहीं बताएगा, और वो बताएगा किसके बारे में, कॉस्ट के बारे में। कॉस्ट के बारे में बातें बता देगा वो। जब कॉस्ट के बारे में बताएगा वो तो आपको दिमाग डबल चलाना है फिर। यानी मैंने बोला कि मैंने कॉस्ट का किसी वजह से भी कॉस्ट का प्रॉफिट मैंने बढ़ा रखा है, तो सर कॉस्ट का बढ़ा रखा है तो मतलब फाइनेंस का घट गया होगा, ये दिमाग लगाना है। क्यों सर? मैं बोल रहा हूं दो चीजें पैरेलल है। मैंने बोला कॉस्ट के प्रॉफिट को बढ़ा दिया है तो फाइनेंस तो कम अपने आप ही हो गया ना, समझ रहे हो बात? तो अभी बहुत सिंपल सा टॉपिक है, ये चीजें हम देखेंगे। अब क्या क्या चीजें होंगे, क्या क्या नोट हमें ध्यान रखना है, क्या क्या पॉइंट ध्यान रखना है, ये वाला पार्ट हम बाद में करेंगे, हम सिर्फ इस वाले पार्ट पे चल रहे हैं। पॉइंट नंबर वन, जो क्लोजिंग स्टॉक होगा ना, क्लोजिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक इसको ट्रीट करना है एज अ इनकम, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक कहां होता है सर? क्लोजिंग स्टॉक होता है क्रेडिट साइड में, तो उसको एज अ ट्रीट करना है इनकम। नंबर दो सर, सर ओपनिंग स्टॉक अगर होगा ना तो उसको क्या ट्रीट करोगे बताओ? सिंपल सी बात है, as a treat expenditure expense है नहीं, लेकिन आपको सिर्फ इस चैप्टर के लिए मान लेना है कि वो हमारा क्या है, खर्चा है। क्या है हमारा खर्चा है, तो उसे मान लेना है हमें एज अ एक्सपेंस। ये दिमाग में लेके चलना है, दिमाग में लेके चलना है, ठीक है सर, दिमाग में लेके चलना है। सर फाइनेंस में प्रॉफिट एंड लॉस ज्यादा शो हो रहा है तो ये रिवर्स क्यों नहीं करेंगे? नहीं, अभी आपको देखो मैं सवाल करूंगा, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। अब एक शब्द, कुछ शब्द ना कॉस्टिंग वाले ले लेते हैं, बड़े भारी शब्द को ले लेते हैं, जैसे क्या क्या सर, कुछ वर्ड ले लेते हैं कॉस्टिंग वाले का। सर कॉस्टिंग वाले का क्या क्या वर्ड ले लेंगे, जैसे सर जैसे ले लेंगे वो under recover, under recover, under recover, under recover का मतलब कम, और सर ये कम कहां पे, ये कम कॉस्ट में है, कम कहां दिखाया, कॉस्ट में। और दूसरा बोल देगा ओवर रिकवर, ओवर रिकवर ये भी कहां है, ये ज्यादा है, ये ज्यादा है, तो ज्यादा कहां है सर, ये भी कॉस्ट में है। अगर मैं आपको बोलूं कि भैया कॉस्ट में खर्चे ज्यादा दिखा रखे हैं मैंने, मैं बोलूं मैं कॉस्ट में खर्चे दिखा रखे हैं, तो आप मुझे सोचना अगर कॉस्ट के खर्चे दिखा रखे हैं तो कॉस्ट का प्रॉफिट पे क्या इंपैक्ट आएगा।
अगर कॉस्ट में खर्चे ज़्यादा दिखा रखे हैं, कॉस्ट का मतलब क्या, कॉस्ट शीट। अगर कॉस्ट शीट में खर्चे ज़्यादा दिखा रखे हैं तो सोचो आराम से कॉस्ट शीट के प्रॉफिट पे क्या फ़र्क पड़ेगा। कॉस्ट शीट का प्रॉफिट कम आ रहा होगा। अगर कॉस्ट शीट का प्रॉफिट कम है तो उसका अपोजिट रिएक्शन कहाँ पड़ जाएगा, तो फाइनेंस का बढ़ जाएगा। समझ में आ रही है बात आपको? फाइनेंस का क्या होगा, बढ़ जाएगा। यानी कुछ कुछ पॉइंट मैं फॉर्मेट में तो लिख ही दूं। मैंने बोला इंटरेस्ट, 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 मैं सारे पॉइंट्स लिख देता हूं। मैंने बोला interest, interest credit in finance account, F A लिख रहा हूं, interest credit in finance account. तो सर फाइनेंस अकाउंट में क्रेडिट हुआ तो प्रॉफिट फाइनेंस का बढ़ गया होगा, तो ये प्लस वाले कॉलम में आएगा। नंबर तीन, depreciation charge, depreciation charge extra, extra कहां पे, फाइनेंस अकाउंट में। तो सर फाइनेंस में अगर आप एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन लगा रहे हो तो आपका प्रॉफिट क्या होगा, सोचो, माइनस होगा। तो हम कहां लिखेंगे, माइनस में। नंबर चार, डिविडेंड रिसीव, डिविडेंड रिसीव। तो डिविडेंड आपने रिसीव किया तो डिविडेंड रिसीव फाइनेंस का ही पार्ट है और फाइनेंस का प्रॉफिट बढ़ जाएगा, तो इसका मतलब plus. Income tax, income tax, income tax in finance F A, तो सर ये क्या हो जाएगा सर, माइनस हो जाएगा। ओके, पॉइंट नंबर पाँच, चार चार कितनी बार, दो बार लिख दिया मैंने, ये पाँच हो गया। पॉइंट नंबर छः, मैंने बोला expense, expense, expense under recover, under recover. Sir आपने बताया एक्सपेंस अंडर रिकवर, तो अंडर रिकवर हो या ओवर रिकवर, ये किसके बारे में बताएगा, कॉस्ट के बारे में बताएगा। तो एक्सपेंस में अंडर रिकवर यानी एक्सपेंस आपने कम दिखा रखा है कॉस्ट में, तो कॉस्ट में अगर आपने एक्सपेंस कम दिखाया तो उसका प्रॉफिट तो बढ़ गया होगा, तो उसका प्रॉफिट बढ़ गया तो हम तो सोच रहे हैं किसके बारे में, फाइनेंस के बारे में, तो फाइनेंस का प्रॉफिट क्या हो रहा होगा, कंपेयर टू घट रहा होगा, तो ये कहाँ आ जाएगा सर, माइनस में। सात नंबर, मैंने बोला expense, expense over recover, over recover या ओवर ऑब्जॉर्व भी बोल देते हैं, ओवर ऑब्जॉर्व भी बोल देते हैं, ओवर रिकवर यानी सर एक्सपेंस ज्यादा दिखा दिया गया। अगर ज्यादा दिखा दिया गया एक्सपेंस तो हमारा कॉस्ट का प्रॉफिट, कॉस्ट में ज्यादा दिखाया है तो कॉस्ट का प्रॉफिट क्या हो रहा होगा, कम हो रहा होगा, तो फाइनेंस का क्या हो रहा होगा, बढ़ रहा होगा, तो इसको कहाँ दिखा देंगे सर, प्लस में दिखा देंगे। पॉइंट नंबर आठ, पॉइंट नंबर आठ, सर इंटरेस्ट माइनस में नहीं आएगा, इंटरेस्ट रिसीव है वो, क्रेडिट का मतलब प्लस में, इंटरेस्ट पेमेंट वाला नहीं है, रिसीव वाला, यानी क्रेडिट साइड में, ठीक है। चलिए कम। इसके बाद पॉइंट नंबर आठ, सर पॉइंट नंबर आठ, पॉइंट नंबर आठ और क्या लें, और हम ले लेते हैं कुछ ना कुछ ले लेते हैं, क्लोजिंग स्टॉक ले लेते हैं। Closing stock, closing stock extra, extra in F A finance account, जवाब दीजिए क्या करेंगे। तो ये क्लोजिंग स्टॉक को ट्रीट करना है एज ए इनकम, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ऐड हो जाएगा। पॉइंट नंबर नौ, पॉइंट नंबर नौ, sales, sales extra, sales extra है फाइनेंस अकाउंट में, हालांकि नॉर्मली होगा नहीं, लेकिन मैं तो आपको चेक कर रहा हूं, सेल्स एक्स्ट्रा है एफए में, तो बताइए क्या होगा। तो सिंपल सी बात है सर, सेल्स तो एक्स्ट्रा है, तो सेल्स एक्स्ट्रा है तो प्रॉफिट भी ज़्यादा ही आएगा, और प्रॉफिट ज़्यादा हुआ तो आपने बताया कि बढ़ा दो इसे, तो ये बढ़ा दिया। तो यानी अगर आपको ये समझ में आ रहा है ना, अभी दो तीन सवाल करेंगे आपको बिल्कुल समझ में आने लगेगा। अब हम क्या करने वाले हैं, हम टोटलिंग प्रोसेस पे आ गए, तो इसका टोटल कर लेंगे, इसका टोटल कर लेंगे, है ना, और अब बैलेंसिंग फिगर इधर निकलेगा, तो अब जो बैलेंसिंग फिगर निकालेंगे वो लिखेंगे profit, profit as per, as per ये कॉस्ट से शुरू किया था हमने, तो हमारा आएगा एफ ए यानी finance account, profit as per finance account. बताइए आपको समझ आया तो एक क्वेश्चन भी टेस्टिंग कर लें आपके साथ। Depreciation charge, sir depreciation extra in finance, okay Toli ने बता दिया sir minus, sir depreciation charge minus होगा, डेप्रीशिएशन माइनस होगा बच्चे कह रहे हैं, डेप्रीशिएशन एक्स्ट्रा तो माइनस ही लिखा है, ये डेप्रीशिएशन है, ये डेप्रीशिएशन है, ठीक है। सर सही से नहीं आया सर, कॉस्ट में फाइनेंस से रिलेट करेंगे, यस कॉस्ट शीट को फाइनेंस से रिलेट करना है। सेल्स वाला समझ में नहीं आया बता रहे हैं, मैंने बोला सेल्स फाइनेंस में ज्यादा है तो फाइनेंस का मतलब पी एंड एल बढ़ा हुआ है, जब पी एंड एल बढ़ा हुआ है तो कहाँ जाएगा हमारा पी एंड एल, जब आपका बढ़ा होगा तो क्रेडिट होगा, तो क्रेडिट का प्रॉफिट बढ़ेगा तो हम भी प्लस कर देंगे, ठीक है। अभी एक सवाल भी देख लेते हैं, चिंता मत करो। तो यानी ओवरऑल अगर मैं इस चैप्टर को बताऊं फटाफट से, तो सर ये चैप्टर है cost reconciliation statement. इसके अंदर दो बेसिस पे हमें क्वेश्चन को करना होता है, एक करना होता है balance as per cost sheet और एक करना होता है balance as per finance. Balance as per अगर कॉस्ट शीट करते हैं तो हमें क्या करना होगा, सोचना होगा फाइनेंस के प्रॉफिट के बारे में। अगर फाइनेंस का प्रॉफिट किसी भी रीजन से इंक्रीज हो रहा है तो स्टेटमेंट में प्लस कर देंगे, और फाइनेंस का प्रॉफिट किसी भी रीजन से डिक्रीज हो रहा है तो क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। कितने रीजन है, कुछ एक रीजन मैंने यहां पे लिख दिए। चलिए एक सवाल।